जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, a group of worker having equalefficiencycanComplete a job in 4 days. इसमें कहा गया है एक ग्रुप में कुछ वर्कर्स हैं, वो किसी काम को करते हैं, उनकी एफिशिएंसी जो इक्वल है और वो उसे कंप्लीट करते हैं कितने दिन में, 4 डेज में। माना कि एक्स वर्कर हैं और एक दिन में एक यूनिट काम करते हैं, तो टोटल काम कितना किया उन्होंने, एक्स यूनिट। अब वो कहता है कि भाई वो सिर्फ 4 डेज तक करते हैं, तो एक दिन में एक्स यूनिट करता है तो 4 डेज में कितना करेगा, फोर एक्स। तो टोटल काम कितना हो गया मेरे पास में, फोर एक्स। अब कहता है कि but it so happen that alternate day starting from the second day third worker are withdrawal from the job and every alternate day starting from the third day two worker are to be added to the group. It is now take 7 days to complete the job. Find the number of worker who start the job. इसमें कहा गया है कि भाई वो छः, वो जो एक्स वर्कर हैं वो काम करना शुरू करते हैं और जैसे ही सेकंड डे होता है उसमें से आपके 3 व्यक्ति चले जाते हैं और उसके अगले दिन फिर 2 व्यक्ति आते हैं, फिर उसके अगले दिन 3 चले जाते हैं, फिर उसके अगले दिन 2 व्यक्ति ऐड हो जाते हैं और ये प्रोसेस 7 दिन तक चलता है जिसमें ये काम खत्म हो जाता है। तो एग्जामिनर ने पूछा है कि भाई स्टार्टिंग में जो वर्कर थे वो कितने थे, ये पूछा है। तो यहाँ पर देखिए ये मेरे पास में फर्स्ट डे है, ये आपका सेकंड डे होगा, ये आपका थर्ड डे होगा, ये आपका फोर्थ डे होगा, ये आपका फाइव डे होगा, ये आपका सिक्स डे होगा, सिक्स डे, और ये आपका हो जाएगा सेवन डे। तो माना कि वर्कर मेरे पास शुरू में स्टार्टिंग में कितने लगे थे, एक्स, तो अगले दिन कितने हुए इसमें से 3 माइनस, तो ये एक्स माइनस का 3 हो जाएगा। इसमें कितने ऐड हुए, 2 ऐड हुए, तो एक्स माइनस का एक्स माइनस का कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। इसमें से फिर 3 गए तो ये एक्स माइनस का 4 हो जाएगा। इसमें फिर 2 ऐड हुए तो कितना हो जाएगा, एक्स माइनस का 2 हो जाएगा। इसमें फिर 3 माइनस होंगे तो ये एक्स माइनस का 5 हो जाएगा। इसमें फिर 2 ऐड होंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स माइनस का 3 हो जाएगा। ये मेरे पास टोटल प्रोसेस हुआ 7 दिन का। अगर मैं इनको ऐड करूं तो मेरे पास कितना आएगा आपका, सेवन एक्स माइनस का 18, ये टोटल वर्क हो गया। ये किसके बराबर होगा, ये 7 दिन में किया गया, ये इस फोर एक्स के बराबर होगा। इक्वल में रखेंगे तो फोर एक्स हो जाएगा। इसको इधर भेज देंगे तो सेवन एक्स माइनस का फोर एक्स इजकल टू में 18 है, तो ये थ्री एक्स इजकल टू में कितना हो जाएगा 18, तो ये कितना हो जाएगा एक्स इजकल टू में 6। तो स्टार्टिंग में जो वर्कर थे वो नंबर ऑफ वर्कर 6 थे। आई होप आप सभी को क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। जय हिंद, जय।